Latest Haryana यूट्यूब देखने वाले सारे दर्शकों ने विक्रम सिंह की राम राम। दोस्तों आज हम पहुंचे हैं बरसोला गांव में, तो यहां पर अपने भाई हैं surya bhukal barsola, तो ये सॉन्ग गाते हैं, तो इनसे बात कराते हैं। तो सबसे पहले नमस्कार भाई साहब।
नमस्कार भाई विक्रम। सारे latest Haryana यूट्यूब चैनल देखने वाले भाइयों ने मेरी तरफ से राम राम। और जो ये विक्रम भाई अपना कीमती समय निकाल कर मेरे पास आए, मैं इनका धन्यवाद करता हूँ।
तो सर सबसे पहले ये बताओ आप कितने पढ़े हैं?
मैंने प्लस टू की हुई है।
तो कौन से स्कूल से की है प्लस टू आपने?
मैं छोटे उचाना की थी, मैंने अपनी जो प्लस टू है छोटे उचाना स्कूल में की थी, सरकारी स्कूल में।
अच्छा, तो आगे क्यों नहीं पढ़ पाए आप प्लस टू से आगे कुछ पढ़ने के बारे में?
आगे बस जो घर की आर्थिक स्थिति थी वो कमज़ोर थी, बस फिर अपने पिताजी कमानी अकेले थे, उसके साथ मैं काम में हाथ बटाने लग गए, बस पढ़ाई ऐसे ही छूट गई बस।
अच्छा तो आपके कोई सॉन्ग वगैरह क्या कुछ आए हैं आज तक मार्केट वगैरह में, कोई हरियाणवी सॉन्ग या कौन कौन से सॉन्ग आए मतलब आपके?
हाँ, हमारे हरियाणवी सॉन्ग आए हैं।
तो कुछ नाम वगैरह बता सकते हो कौन कौन से सॉन्ग आए आपके?
नाम हमारा एक हरियाणवी गाना आया था, तन करली पुलिस ज्वाइन तेरा यार तो से अपराधी।
अच्छा, तो और कोई सैड सॉन्ग वगैरह या कोई मतलब और भी कोई आरती भजन वगैरह कुछ और भी आया था क्या?
वंदना करी थी हमने एक।
अच्छा, तो इस लाइन में आप मतलब सिंगिंग वगैरह का आपको कब से शौक है?
ये सिंगिंग का रुझान तो मुझे बचपन से ही है। जब मैं सातवीं आठवीं क्लास में पढ़ता था तब से मुझे सिंगिंग का रुझान है। अगर कोई भी स्कूल में प्रोग्राम होता तो मैं उसमें बढ़ चढ़ कर भाग लेता था और अपनी कला का प्रदर्शन दिखाता था।
तो आपको इस लाइन में मतलब कितने साल हो गए आपको ये जो मतलब सिंगिंग वगैरह करते हुए? तो
ये मुझे देख लो आठवीं सातवीं से ही मुझे जो इसका, इसकी लगन थी सिंगिंग की, गाने की। तो मैंने जैसे प्लस टू के बाद ही अपने गाने हैं जो एक गाने रिकॉर्ड किए हैं। बस।
तो आप मतलब को, करीब कौन से साल में मत-, ये आपको शौक हुआ था जो गाने बजाने मतलब यानी सिंगिंग वगैरह का, कब कौन से साल से कर रहे हो?
ये मैं जैसे दो हज़ार आठ से ही जो से ही मुझे इसका शौक था।
अच्छा, तो कोई नया गाना हरियाणवी या कौन सा मतलब गाना कोई फिलहाल नया मार्केट में आएगा क्या अभी से में मतलब?
हाँ, नया गाना जो है वो आएगा, अभी समय लगेगा अभी उसमें।
तो कुछ उस गाने के बारे में बता सकते हो कौन सा गाना है, मतलब कुछ बदमाशी टाइप में है या सैड सॉन्ग है या फिर किस टाइप में है मतलब? तो भाई साहब आप ये बताओ जो मतलब आपने इस लाइन में इतना स्ट्रगल किया है यानी कि मेहनत की है, तो इसके बारे में परिवार का आपको कितना साथ मिला है?
हाँ, इसमें परिवार का तो सहयोग है ही, इसीलिए तो हम आगे बढ़ रहे हैं इसमें, इस लाइन में।
अच्छा।
हम्म।
तो आपका कोई मतलब हरियाणवी सिंगर वगैरह कोई खास मतलब है जो आप जिसे बढ़िया सिंग वो मानते हो, बेस्ट कलाकार यानी कि?
हाँ, हरियाणा में एक से एक बढ़कर बढ़िया से बढ़िया कलाकार हैं। जैसे रामकेश जीवनपुर वाला बहुत बढ़िया कलाकार है, अच्छे गाने गाता है, सभ्य गाने गाता है, अच्छा कलाकार है वो।
तो जो आपके गुरुजी हैं, जिसे जैसे कि आपने बताया सुभाष जी, तो कहाँ पे मुलाकात हुई और आपके मन में ये कैसे आया कि आपको गुरु की ज़रूरत है?
मैंने एक बार ऑडिशन दिया था, तो उस ऑडिशन में बगैर म्यूजिक के मैंने बहुत अच्छा गाया, सेलेक्ट भी हुआ मैं। लेकिन जब सेकंड राउंड आया तो उसमें म्यूज़िक पे गाना था, तो मुझे म्यूज़िक पे गाना नहीं आया उस समय। तो फिर मैंने आके यहाँ देखा कि हमारे पास में ही वो हारमोनियम बजाते थे, तो मैंने उनके पास जाना शुरू किया और उनसे म्यूज़िक की प्रेरणा ली।
ठीक। तो आप मतलब बहुत सारे ऐसे कलाकार हैं जो कि आप मतलब एक मिनट यार चलने दे दो। आपके मतलब जो गाने हैं कैसे आए, हरियाणवी है या हिंदी वगैरह, कैसे कैसे आपके मार्केट में गाने देखने को मिले मतलब आए?
हाँ, मेरे हरियाणवी गाने आए। और वैसे तो मेरा बचपन से ही फिल्मी गानों में बहुत ज़्यादा रुझान रहा। मैं जैसे कि कोई प्रोग्राम होता तो उसमें ज़्यादातर मैं फिल्मी गाने ही गाता था।
हाँ। तो मतलब आपके जो गाने बोल रहे हो आए हो, तो आपके गाने कैसे आए, मतलब जो एक तो सैड सॉन्ग आए हो या फिर बदमाशी टाइप में, कैसे गाने आए हैं आपके जो हरियाणवी मार्केट में अभी तक आए जो?
हाँ, एक यार दोस्त था, उसने वो गाना लिखा था, वो बदमाशी टाइप था, वो मैंने गाया उसका।
तो आज मतलब अभी तक आपका ज़्यादातर रुचि गाने की कौन से में है, हरियाणवी, पंजाबी या फिर हिंदी वगैरह, कौन सी में मतलब रुचि है?
हाँ विक्रम जी, आपने बहुत बढ़िया सवाल पूछा। जैसे कि मेरा रुझान बचपन से ही हिंदी गानों में ज़्यादा रहा है।
ठीक।
हाँ, मैंने
तो मतलब आपका कोई बेस्ट कलाकार यानी खास कलाकार कौन सा है जो सिंगर वगैरह, यानी कि किससे आपको मतलब प्रेरणा मिली है कि गाने के बारे में?
वैसे तो जो बॉलीवुड के सिंगर है वो सभी बहुत अच्छे हैं, लेकिन जो मेरा मुख्य कलाकार जिसे मैं अपना गुरु भी मानता हूँ तो वो कुमार सानू है।
तो जैसा कि आपने बताया कि आप कुमार सानू को अपना आदर्श मानते हो, तो उनका कोई गाना मतलब आप हमारे जो दर्शकों को गुनगुना के सुना सकते हो, क्या सुना हो मतलब?
हाँ, उनका गाना है एक, जो उनका एक गाना है, सोचेंगे तुम्हें प्यार करेंगे नहीं।
तो सुना के दिखाओ फिर, जो हमारी पब्लिक है मतलब सब्सक्राइबर हैं वो वेट कर रहे हैं कि गाने का मतलब आपकी।
आप कैसा गाते हो? हे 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 हम्म, हो आहा सोचेंगे तुम्हें प्यार करके नहीं, ये दिल बेकरार करके नहीं। ख्वाबों में छुपाया तुमको, यादों में बसाया तुमको, ख्वाबों में छुपाया तुमको, यादों में बसाया तुमको, मिलोगे हमें तुम जानम कहीं ना कहीं, सोचेंगे तुम्हें प्यार करके नहीं, ये दिल बेकरार करके नहीं। तुम हो खिलता महका सा कमल, हम जो गाए तुम हो वो गज़ल। कमसिन भोला सा मुखड़ा, लगती हो चांद का एक टुकड़ा, हम कितनी तारीफ करें देख के तुमको आहें भरे, तुम सा नहीं है कोई प्यारा सनम, प्यारा सनम, सोचेंगे तुम्हें प्यार करेंगे नहीं।
बहुत ही बढ़िया, बहुत ही दिल खुश कर दिया, मतलब इतनी बहुत ही मधुर आवाज़ है, इतनी अच्छी आवाज़ है आपकी। तो दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आवाज़ आपको कैसी लगी सिंगिंग की जो सूर्यदेव भुक्कल बरसोला हैं। तो इनसे आगे के जो मतलब सवाल पूछते हैं, तो आपकी मतलब शादी वगैरह हो गई है या फिर मतलब?
हाँ, मेरी शादी हो चुकी है।
तो लड़का वगैरह मतलब बच्चा वगैरह है कि परिवार वगैरह में?
हाँ, मेरे पास एक लड़का है, डेढ़ साल का हो।
अच्छा, तो जो आपका लड़का है मतलब क्या नाम उसका, वो कब पैदा हुआ था करीब? वो
वो ग्यारह तारीख थी तीसरा महीना 2019 में उनका जन्म हुआ। तो मैंने उसका नाम भी एक फिल्मी स्टाइल से रखा है, उनका नाम मैंने उदित उदित रखा है, जो कि उदित नारायण जी वो भी बहुत अच्छे कलाकार हैं, उन्हीं के उस पर मैंने उसका नाम उदित रखा है।
तो जैसा कि आपने बताया आपके सुभाष जी हैं, आपके गुरुजी हैं, जिससे आपको मतलब गाने के बारे में प्रेरणा ली है, तो आपकी मतलब कोई पार्टी वगैरह है या फिर क्या कौन कौन है, मतलब कितने सदस्य पार्टी में?
हाँ, हमारी पार्टी है, हम हमारी पार्टी में पांच मेंबर हैं।
तो कौन कौन है, कुछ नाम वगैरह बता सकते हो उनका, गांव के है या फिर कहीं बाहर से वगैरह भी है?
ना, गांव से ही हैं। जैसे हारमोनियम मास्टर तो हमारे वो सुभाष जी हैं, तो सतनाम जी हैं हमारी पार्टी में, गगनदीप है और मैं हूँ।
हाँ जी हाँ। हम्म। तो कौन कौन जिस को मतलब आपने जो जो नाम बताया है, कौन कौन क्या क्या करता है? कोई जैसे म्यूजिक वगैरह बनाता है या कोई क्या क्या करता है, कुछ में हर किसी में अलग अलग कलाकारी होती है।
हाँ, अलग अलग कलाकारी होती है। जैसे कि मैंने बताया सुभाष जी वो हमारे गुरु हैं, हारमोनियम बजाते हैं वो, राइटर भी हैं, लिखते भी हैं वो, गाते भी हैं, उनमें सभी कलाएं हैं।
हम्म, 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 हम्म,
और जैसे सतनाम जी है वो गाते भी हैं, ढोलक भी बजाते हैं।
हाँ हाँ। हम्म, ठीक है।
गगनदीप है जैसे, वो भी ढोलक बजाता है।
हम्म, तो मतलब आप ये रिहर्सल वगैरह कहाँ पे करते हो?
रिहर्सल वगैरह हम जो हमारे गुरुजी हैं सुभाष जी, उनके घर पर ही करते हैं हम रिहर्सल।
हम्म। तो मतलब आप गाना वगैरह करते हो या फिर कुछ आरती जागरण वगैरह कुछ और में भी प्रोग्राम वगैरह में जाते हो क्या?
हाँ, हम और प्रोग्रामों में जाते हैं, जैसे भजन कीर्तन जगराता वगैरह कुछ भी हो, हम उसमें जाते हैं प्रोग्रामों में।
तो दोस्तों आप खुद देख लियो, इतनी बढ़िया आवाज़ लगी आपको, तो आप बताइए, मुझे तो बहुत ही बढ़िया लगी, आपको कैसी लगी? एक सभ्य कमेंट के द्वारा ये जवाब दियो आपकी कैसी आवाज़ लगी। अगर किसी भाई को कहीं पे भी कोई सिंगिंग वगैरह करवानी है, गाना वगैरह करवाना है या फिर कहीं पे जागरण वगैरह में संपर्क करना है तो आप सत्संग वगैरह में तो आप सूर्यदेव भुक्कल बरसोला से संपर्क कर सकते हैं। इनका नंबर हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में दे देंगे और वीडियो के ऊपर भी दे देंगे, तो इनसे सीधा संपर्क कर सकते हैं आप। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक सारे भाइयों ने राम राम, जय बाबा की जय। <laughs>